गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज नवंबर महीने की 22 तारीख है। मैं नॉर्थ इंडिया पंजाब से वीडियो बना रही हूँ, तो I hope आपको ये अच्छा लगेगा। स्पेशली मैं ये बताने वाली हूँ कि आप सर्दियों के मौसम में जो है पौधे तो नए लगाइए, लेकिन उसके साथ कौन से ऐसे बीज हैं जो आप इस मौसम में collect करके रख सकते हो, क्योंकि अगली गर्मियों में ताकि वो आपका गार्डन फूलों से भरा रहे। अब सबसे पहले देखिए ये हाइब्रिड विनका आपने मेरे वीडियोस में देखा होगा, सबसे ज़्यादा अगर मेरे फूल है तो हाइब्रिड विनका ही मैंने आपको हमेशा दिखाया। पूरा गार्डन मेरा ऐसे भरा हुआ रहता है, दिन रात हमेशा ये खिले रहते हैं। तो इनके बीज जो है ना, अब आप देख सकते हो, यहाँ पर आप देख रहे हो ये फलियाँ जैसी ये इनके बीज हैं, इनमें बहुत सारे बीज अब बनना शुरू हो चुके हैं। ये बीज थोड़े दिन के बाद इस तरह से काले हो जाएंगे और फिर सूख जाएंगे और फिर अचानक से फट के गिर जाते हैं। तो इन बीजों को आपको, जैसे राई के दाने होते हैं वैसे ये बीज होते हैं, तो इन बीजों को आपको collect करके लेना है। लेकिन कब? जब ये बीज इस तरह से हो जाएं, जैसे देखिए यहाँ पर ये आपको बीज बाहर से ही नज़र आएंगे, इसमें आप देख रहे हो इसमें आपको बीज बाहर से नज़र आ रहे हैं, है ना। और ये बीज जो है फिर भी आपको इसको नहीं निकालना है, आपको इंतज़ार करना है कि ये सूख जाए। मैंने क्या किया है ये देखिए, तो मैंने क्या किया है, ऐसी जगह पर इसको रखा हुआ है कि इसकी बीज जो है, इनकी जो फलियां हैं ये सारे इधर नीचे ही गिरेंगे। तो मैं सुबह इस तरह से, आप देख रहे हो, तो ये अगर मान लीजिए मैं ज़्यादा सूख जाता है और ये नीचे गिर जाता है तो मैं इनको नीचे से उठा लेती हूँ और collect करके रख लेती हूँ। दूसरा देखिए ये मॉर्निंग ग्लोरी है, अब इसमें फूल आना कम हो गया है। मॉर्निंग ग्लोरी देख सकते हो आप, इसकी बीज जो है वो भी इसी तरह से ऐसे बीज बनते हैं इसके। ये भी जब सूख जाएंगे तो ब्राउन हो जाते हैं और ब्राउन होके ये फट के गिर जाते हैं। तो इन पे थोड़ा ध्यान रखिएगा, जैसे ही ये सूख के ब्राउन हो जाए, ये वाला बिल्कुल ब्राउन हो जाएगा, जैसे ये पत्ते का कलर है इस तरह का हो जाएगा, उस टाइम पे आपने हर एक में चार बीज होते हैं तो उसको निकाल के इनके बीजों को भी आप रख सकते हो। और फिर जनवरी फरवरी में आप इनको लगा दोगे तो पूरे साल, या अभी भी अगर आप गमलों में डाल के रख दो तो ये पौधे अपने आप निकल आएंगे। नेक्स्ट देखिए गोम्फ्रेनो, जैसे कि इसको तो पूरे साल भर ही आप इनके बीजों को इस तरह से, जैसे ही फूल सूख जाएं इनके बीजों को, ये बीज हैं, ये इनके बीजों को आप इस तरह से रख सकते हो। नेक्स्ट है देखिए अपराजिता। अपराजिता में अब हमारे यहाँ फूल आना बहुत ही कम हो गया है, तो इस तरह से जो फूल सूख जाते हैं, आप देख रहे हो मैं उंगली से दिखा रही हूँ, फिर इसके पीछे जो है इस तरह के फलियाँ बनती हैं, तो आप इनको रहने दीजिए और सूखने दीजिए, फिर इनके अंदर एक एक के अंदर चार पांच बीज आपको मिल जाते हैं, तो आप इन बीजों को जो है collect करके रख सकते हो अगले सीज़न के लिए।
इसके अलावा जैसे 4OCLOCK का पौधा होता है, मिराबिलिस जलापा जिसे कहते हैं, ये इस तरह का येलो हो, पिंक हो, इनके बीज भी आप देखते हैं, ये देखिए काले कलर का, ये मैं अब निकालूँगी इसको, तुरंत निकल जाएगा। इस तरह से काला हो जाता है। इस तरह से आप इसके बीज जो है, जो आ, काली मिर्च का दाना होता है उसके जैसा होता है, उसको आप इसको collect करके रख सकते हो। इसके अलावा आप गेंदे के भी जो हैं, जैसे जैसे फूल सूखते जाएँ आप इनके भी बीज जो है आप रख सकते हैं। ये तो कभी भी लगाइए हो जाता है। सो फ्रेंड्स, I feel ना कि जितना ज़्यादा पौधे लगाना ज़रूरी है, उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है हम पौधों के बीजों को collect करके रखें, सो that ना हमारा खर्चा कम से कम हो। गार्डनिंग में आप जितना खर्चा करोगे उतना ही कम पड़ता है, इसलिए आप अगर बीजों को collect करके रखें तो इनसे आपको फ़ायदा होगा। Thank you, have a nice day.